Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अक्सर हमारी गाड़ियों में, खास करके कार और scooter में और कभी-कभी bike में भी जो चूहे वो घुस जाते हैं और एक बार इन गाड़ियों में अगर चूहे चले जाए उसके बाद क्या-क्या नुकसान पहुंचाते हैं इन सबसे आप सब वाकिफ होंगे। जो वायरिंग हार्नेस है इन्हें पूरी तरह से तहस नहस कर देते हैं, इलेक्ट्रिकल जो सिस्टम है उसे भी नुकसान पहुंचाते हैं और भी गाड़ियों के बहुत सारे पार्ट्स वगैरह है जिन्हें ये चूहे वो नुकसान पहुंचाते हैं। और इसको लेकर अक्सर मेरे चैनल पर मैंने देखा है कि कॉमेंट्स आते हैं कि भाई इसका सॉल्यूशन क्या है। तो देखो, आज की इस वीडियो में मैं आपको, अगर आपकी गाड़ी में चूहे वगैरह घुसने का डर है, इस तरह सिचुएशन है, तो उसके लिए एक Rat Repellent Spray आता है, इसके बारे में बताने वाला हूं। लेकिन शुरू में क्लियर करना चाहूंगा, देखो ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बिल्कुल भी नहीं है, इसे मैंने ऑनलाइन मंगाया है, तो ये कौन कंपनी का है, क्या इस पर अनबॉक्सिंग वगैरह करके मैं कुछ नहीं दिखाने वाला हूं, सीधा इसे यूज करके दिखाने वाला हूं, किस तरह से यूज करना, कितने दिनों में यूज करना, ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। किन पार्ट्स में स्प्रे करना है, कहां स्प्रे नहीं करना, ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें। साथ ही इसका जो बाइंग लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो वहां पर जाकर आप इसे परचेस कर सकते हो। इसका प्राइस मैं आपको वीडियो में आगे बता दूंगा। वैसे इसके अलावा भी इससे पहले के वीडियो में मैंने कई सारे जो मोटो व्लॉगिंग के गियर होते हैं, मोटो व्लॉगिंग के जो एसेसरीज होते हैं, इसके अलावा bike और scooter की बहुत सारे जो राइडिंग गियर्स होते हैं, राइडिंग एसेसरीज होती है, कुछ यूनिक प्रोडक्ट्स होते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जो कि आपकी राइडिंग को सेफ बनाते हैं, जो कि आपकी गाड़ियों को सेफ बनाते हैं। इन सब के ऊपर मेरे चैनल पर डिटेल वीडियो है, सारे ही प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला, तो वहां पर जाकर आप उन्हें भी चेक कर सकते हो। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। फ्रेंड्स, ये है टॉम कैट का Rat Repellent Spray. हालांकि इस बॉटल में आप देख रहे हो फोर कार्स आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन इससे आप bike, scooter किसी भी गाड़ी में यूज कर सकते हो। वैसे इस बॉटल के साथ आपको ग्लव्स और मास्क भी मिल जाता है और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जरूर से ग्लव्स को और मास्क को पहन ले, उसके बाद ही इसे यूज करें, ठीक है। अब देखो, यूज करना बहुत ही सिंपल है। आपको क्या करना है कि बॉटल को अच्छी तरह से शेक कर लेना है। अब देखो, सबसे पहले अगर हम लोग scooter में यूज करने की बात करें तो सिंपली करना क्या है कि भाई हुड को हटा दो और जो इंजन और इंजन के आसपास का जो एरिया है इन सारे एरियाज में आपको अच्छी तरह से इसे स्प्रे कर देना है। इससे जो हमारे मेटल के पार्ट्स हो गए या फिर जो रबर के पार्ट्स हो गाड़ियों के, इनको कोई भी नुकसान नहीं होता। कार में भी सेम इसी तरह से बोनट को उठाओ और वहां पे अच्छी तरह से स्प्रे कर दो। इन शॉर्ट, गाड़ियों में जिन जिन रास्तों से और जिन जगहों पे जाके जो चूहे अपने घर बना लेते हैं, आपको उन एरियाज में इसे स्प्रे करना है। लेकिन यहाँ पे हम आपको खास बताना चाहूंगा, देखो ये क्या है कि भाई उन एरियाज में जहां पे आपका जैसे केबिन का अंदर हो गया, ठीक है, या हैंडल बार वगैरह हो गया, या फिर फुट रेस्ट जहां पे आप रखते हो, यानी कि इन एरियाज में जहां पे आपका जो है वो हाथों का, पैरों का या बाकी किसी चीज का भी डायरेक्ट कांटेक्ट होता है, आपको उन एरियाज में इसे बिल्कुल स्प्रे नहीं करना है। जो अंडर बॉडी है वहां पे हम लोग इसे यूज कर सकते हैं, वहां पे हम लोग इसे स्प्रे कर सकते हैं, bike वगैरह में सेम उसी तरह स्प्रे कर सकते हैं।
और इनका जो महक होता है, मैं आपको बताना चाहूँगा, ये कि मिंट होता है। आप सबने जो पोलो जो चॉकलेट होता है वो खाया होगा, टॉफ़ी खाया होगा पोलो वाला, सेम उस तरह का ही है वो स्मेल यहाँ पे आता है। लेकिन फिर भी आप ग्लव्स को लगा के यूज़ करें। और यहाँ पे मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि भाई इनके वजह से क्या कि ये चूहों को मारते नहीं है, ये क्या करते, उससे बेहतर ये करते कि भाई इनका जो स्मेल है उसके वजह से चूहे जो है वो हमारी गाड़ियों के अंदर नहीं जाते हैं, वहाँ पे अपना आशियाना नहीं बसाते हैं, वो उनसे दूर रहते हैं। तो ये भी एक फ़ायदा हो जाता है। ऐसा नहीं कि चूहे वहाँ पे मर जाएंगे, आपको वहाँ से अलग से स्मेल वगैरह आएगा, ऐसा सीन नहीं है। तो जस्ट इवन अमाउंट में आप इसे अच्छी तरह से अपनी गाड़ी में स्प्रे कर दो और चूहे की जो परेशानी है उससे निश्चिंत हो जाए। अब फ्रेंड्स अगर स्प्रे ड्यूरेशन की बात की जाए तो एज पर कंपनी ये 60 से लेकर 90 दिनों तक, यानी कि 2 से लेकर 3 महीने तक इसका असर रहता है। उसके बाद इसे आपको दोबारा से स्प्रे करना होगा। अगर प्राइस की बात कर ले तो मैंने इसे चार सौ उन्यासी रुपये फोर सेवेंटी नाइन रुपीज़ में मंगाया है। वैसे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है, तो अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो आप इसे चेक कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा हाईली रेटेड प्रोडक्ट है, इसलिए मैंने इसे मंगाया और इसकी जानकारी आपके साथ शेयर की है। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.